गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है carbon dioxide carbon dioxide हम पढ़ रहे हैं कार्बन के कंपाउंड्स तो कार्बन के कंपाउंड्स में हमने कार्बन मोनोऑक्साइड की स्टडी की। अब हम स्टडी करेंगे carbon dioxide तो carbon dioxide का प्रिपरेशन कैसे इसको हम प्रिपेयर करते हैं? कुछ नहीं सिंपल क्या होता है? कार्बन जब एयर के कांटेक्ट में आता है तो carbon dioxide बनाता है और थोड़ी सी हीट क्या होती है? प्रोड्यूस होती है। दूसरी इसकी जो मैकेनिज्म हो सकती है, आपका क्या हो सकता है, कैसे रिएक्शन हो सकता है? By the action of dilute mineral acid जो डाइल्यूट मिनरल एसिड होते हैं, उनकी रिएक्शन हम किससे करा दें? कार्बोनेट से। वो कोई भी मेटल कार्बोनेट्स आपका हो सकता है। जैसे यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट है, ये एच से जब रिएक्शन करेगा तो क्या बना लेगा? कैल्शियम क्लोराइड और यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा? H2 और CO2 और हमें यही CO2 बनाना है, ठीक? तो जितने भी कार्बोनेट्स होते हैं, देखो इस ये वाला कार्बोनेट्स भी सेम वही प्रोडक्ट बना रहा है H2 और CO2 तो जितने भी कार्बोनेट्स होते हैं वो क्या देते हैं? CO2 gas produce करते हैं। ठीक है, ऐसा सोडियम बाइकार्ब है सॉरी कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट दोनों ही CO2 gas produce करते हैं। By heating carbonates and bicarbonates जैसे आपका ये कार्बोनेट्स है, जिंक कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट है, इनको सिंपली भी हीट कर देंगे तो जिंक ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड बना लेंगे और क्या देंगे हमें carbon dioxide, यही हमको बनाना है। सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ भी वही है और कैल्शियम बाइकार्बोनेट के साथ भी वही है। ये क्या बनाएँगे? ये आपके कार्बोनेट्स बना लेंगे, sodium carbonates, calcium carbonate, water और CO2 यही हमें CO2 बनाना है। तो जस्ट CO2 बनाने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है, आप कोई भी कार्बोनेट्स ले लो या बाई कार्बोनेट्स ले लो, उसको क्या कर दो, उसको सिंपली हीट कर दो तो carbon dioxide गैस प्रोड्यूस करती है। प्रॉपर्टी क्या होती है carbon dioxide गैस की? ये कलरलेस होते हैं, ऑर्डरलेस होते हैं और टेस्टलेस होते हैं। इनको हम यूज़ कहाँ कर सकते हैं? ग्रीन हाउस इफेक्ट में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ड्राई आइस में यूज़ होता है carbon dioxide का, और बहुत सी जगहों पे carbon dioxide का यूज़ होता है। अगर हम इसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो जो ये बहुत अच्छा कंबशन देते हैं। Carbon dioxide जैसे ही मैग्नीशियम से रिएक्शन करेगा क्या बना लेगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड और कार्बन निकल जाएगा। ऐसे carbon dioxide अगर सोडियम मेटल से रिएक्शन करता है तो क्या बना लेगा? सोडियम ऑक्साइड और कार्बन निकल जाएगा। ठीक, आइए इसकी कुछ और रिएक्शंस देखते हैं। तो इसकी कुछ और रिएक्शंस में हम देख सकते हैं एसिडिक नेचर, कार्बन का एसिडिक नेचर तो क्या होता है, जैसे ही ये वाटर से रिएक्शन करा करता है ये क्या बना लेता है, H two C O three. ये क्या है हमारा, एक एसिडिक है।
ठीक, ऑक्सीडाइजिंग एक्शन, ये ऑक्सीडाइजिंग एक्शन कैसे करता है? When CO2 is heated with zinc, iron और कार्बन और carbon their oxide are formed. तो जैसे ही ये जिंक या फिर कार्बन या आयरन के साथ रिएक्शन करता है, ये ऑक्साइड बना लेते हैं। देखो यहाँ पे CO2 है, जैसे ही इसने जिंक के साथ रिएक्शन किया जिंक ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड बन गया। ये carbon dioxide की केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ऐसे ही carbon dioxide जब कार्बन से रिएक्शन करेगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड बना लेता है। फोटोसिंथेसिस इसकी सबसे अच्छी रिएक्शन मानी जाती है। O2 is evolve and glucose is synthesize. जैसे carbon dioxide है, जब ये वाटर के साथ रिएक्शन करता है in the presence of sunlight तो ये ग्लूकोज बनाता है और हमारा क्या ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है। यूजेस कहाँ कहाँ होते हैं? In the manufacturing of soda, ठीक है, और आग को बुझाने में इसका भी बहुत ज़्यादा योगदान होता है। ठीक, अब आइए इसके स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं। तो कार्बन क्योंकि चार ही बॉन्ड बनाता है तो ये ऑक्सीजन के साथ इसने डबल डबल बॉन्ड बनाया है और कार्बन और ऑक्सीजन के बीच जो डिस्टेंस होता है वो 122 पिकोमीटर होता है। अगर इसका हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगे तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगे तो अगर इस यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, क्यों पॉजिटिव चार्ज आ रहा है? क्योंकि अपना एक लोन पेयर यहाँ पे जा रहा है, ठीक है, तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है, ये क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसका लोन पेयर यहाँ शिफ्ट हो रहा है इसमें पॉजिटिव चार्ज आएगा, और इसका जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ शिफ्ट हो रहा है इसलिए इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। तो अब इस कार्बन ट्रिपल बॉन्ड ऑक्सीजन का जो डिस्टेंस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 110 पिकोमीटर। इसको ऐसे बना सकते हैं, जैसे यह है कार्बन, ये ऑक्सीजन है, यहाँ पे ऑक्सीजन है, ये डबल इस पे क्या है, लोन पेयर है। तो जैसे ही ये अपना लोन पेयर यहाँ डोनेट करेगा तुरंत ही ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। तो इसका जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ऊपर मैंने ड्रॉ किया, बस मैं आपको समझाने के लिए यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ट्रिपल बॉन्ड हो जाएगा क्योंकि लोन पेयर यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव और एक सिंगल लोन पेयर बचेगा। यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बचेगा क्योंकि यहाँ का इलेक्ट्रॉन, यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हुआ है, तो यहाँ पे ऑलरेडी दो लोन पेयर तो थे ही और एक पाई बॉन्ड भी, सॉरी एक माइनस चार्ज भी शिफ्ट हो जाएगा, ठीक। या फिर इसको हम दूसरे तरीके से कर सकते हैं, यहाँ वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो और यहाँ वाला यहाँ शिफ्ट हो तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो I hope का आपको carbon dioxide का स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। Thank you.